हेलो गईस टेक्नो फाहद में आप लोग का स्वागत है तो दूस्तों आज की इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करेंगे ICICI Mind Debit Card की जो की मेरे पास आज डिलीवर हो चुका है आज इसकी अन्बॉक्सिंग करेंगे, रेव्यू करेंगे, इसके फीचर्स, बेनिफीट्स और इसकी फीस और चार्जस के बारे में भी बात करेंगे और अगर आपको भी ICICI Mind Zero Balance अकॉन ओपन करना हो तो इसकी पूरी डिटेल में मैं व्यूडियो बना चुका हूँ तो चलिए हम फटा-फट से इस डेविट काल की अन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कैसा यह देखने को दिखता है और इसमें क्या-क्या फीचर्स वगरा हमें मिलते हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यह डेविट काल हमारा आ चुका है हमारे पास और चलिए हम करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग जैसे कि यहां पर लिखा हूँ अब यह है यह माइन मतलब अकॉंढ भी है इसका जीरोगेलांस और माइन डेबिट काल है अब इसको ओपन करके देखते हैं इसमें क्या फीचर्स मिलते है तो यह देखने में कैसा लगता है अब देखते हैं कितनी इसकी ट्रांजेक्शन लिमिट है कि ज स्को ओपन कर लेंगे हम देखके और इसको हम जो है ओपन कर लेते हैं और यह देख सकते हैं कुछ η जिसकी गवये में इसको हम साइड में रख देखते हैं, उसके बाद ये इसकी गाइड है, कैसे यूज करना होता है, क्या पूरा प्रोसेस वगारा दिया होता है, मैनुवल गाइड में, उसके बाद ATM हम देख सकते हैं, यह हमारा है डेविट कार्ड, इसको अच्छा आपको दिखा भी देते हैं कुछ नमबर वगारा हैट कर लेते हैं, सेक्योर्टी परपस के लिए, और यहां पिस पे एक सिलिप रखिए, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यह है इसका कुछ इस तरह से डेविट कार्ड, जो कि देखने में काफी प्रीमियम दिखता है, हम इसको निकाल लेते हैं इसमे के आप अपने विर्च्णी पिन भी सेट नहीं कर सकते हैं, कि अगर अगर आप सेट करने जाते हैं अपने मूब más अवाइल बैंक वाइल बैंकिग में तो वहाँ पर यह नमबर मांगे जाते ढमा प्रीमियम ल में पीछे bij ऐाइक की तरफ होते हैं यह नमबर आप प्रीमिय का logo भी आपको मिल जाता है contact list आपको logo मिल जाता है आप इसे कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको यह कुछ इस तरह से देखने को मिलता है काफी premium है इसकी fees जो है 177 आपकी yearly fees है अब हम इसके जो है transaction limit दे दी गई है तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं आपको ATM limit जो मिलती है मतलब आप cash withdraw कर सकते हैं per day एक लाक रुपए इस debit card से उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे आपको transaction limit मिल जाती तीन लाक रुपए पर दे तो यह काफी ठीक है क्योंकि अगर आप जो है online या offline कहीं shopping वगार हम अगर आप card को use करते हैं तो वहाँ पर आप जो है per day तीन लाक रुपए तक जो है transaction कर सकते हैं उसके बाद जो है आप ATM किसे एक लाक रुपए कर सकते हैं international transaction पर आप देख सकते हैं 2 लाक रुपए per day आप कर सकते हैं ATM से और transaction limit आपकी है 2 लाक रुपए per day आपको दोनों में दो-दो लाक रुपए per day मिल जाती यहाँ पर इस तरह से आपको मिल जाता है तो इसका जो है पिन जनरेट करने के लिए आपको करना कुछ नहीं मुबाइल एप्लिकेशन से आप इसका जो है पिन को जनरेट कर सकते हैं तो मतलब देखा जाए तो 177 रुपाई कि इसकी फीस है यरली तो उस हिसाब से काल काफी या लुक देखने को मिला तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है माइन का एक सेंबल भी दिया हुआ है अलाकि यह काल इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन इसका डिसिबल मैं कर चुका हूँ यहाँ आपको डिसिबल कर देना चाहिए अगर आप यूस नहीं करते हैं तो तो दोस्तों यह थे इस काल की छोटी सी अन्बॉकसिंग और आप लोग कमेंड में मुझे जरूर बताएगा क्या आपके पास डैबिट काल आपका डिलीवर हो चुका है या नहीं आप कमेंड बॉ यहाँ और बीट के नहीं जो और आपका डैबिट काल के अपको लिए वेड़ कर लिये चरूंक करेंilateral आप و कूब कर आप आपका काल इशू कर दिया जाता है वहां से, तो आपको कुछी दिन वेट करना आपके पास SMS आ जाएगा, तो दोस्तों मुझा अमीद आपको इस वीडियो से कुछ हल्प मिली होगे, अगर हल्प मिली हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेर करिए, अगर आप चैनल पे नह मिलते हैं जब तकल अपना खयाल लगी है, गुडबाय, टेक केर.